रेनु का विश्णोई का कहना है कि प्रदेश की बीजेपी सरकार हर मोर्चे पर विफल है प्रदेश में चारो तरफ भय और ध्रश्टा चार का आलम है और ऐसे में कॉंग्रेस पाल्टी का प्रयास है कि प्रदेश में भय मुक्त प्रशासन स्थापित किया जा सके दरसल आज उरान फाउंडेशन जुलाना द्वारा शहीद दिवस पर जुलाना की ब्रहमन धर्मशाला में एक सम्मान समाहरों का आयोजन किया गया था इस समाहरों में हासी की विधायक रेनु का विश्णोई भी बतोर मुख्यतिती पहुँची थी इस दोरान पतरकारों से बातचित करते हुए ही हासी की विधायका रेनु का विश्णोई ने प्रदेश सरकार को जम कर कोसा वहीं प्रदेश कॉंग्रेस में चल रही गुटबाजी के सवाल पर रेणुका विश्णोई ने कहा कि कॉंग्रेस में किसी तरह की गुटबाजी नहीं है, सभी नेताओं की अलग-अलग विचार धारा है, लेकिन सभी कॉंग्रेस पार्टी को प्रदेश में मजबूत बनाने में लगे हैं वहीं वर्तमान में महिलाओं के साथ हो रहे अत्याचार पर रेणु का बिश्णोई ने कहा कि वो समय समय पर महिलाओं की सुरक्षा को लेकर विधान सभा में आवाज उठाती रही हैं। यह की बात है कि जिन शहीदों ने अपने प्राणों की आहोती दे कर हम सभी को आजादी दिलवाई आजुन के सम्मान में उन्हें श्रधांज लियर प्रत कर रहे हैं। आज का दिन एक बहुती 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 दिन हम सब के लिए हैं। इस तन में किस तरह के गरता को दिन हो चांते हैं। जाम पर सभी गर्वों को आख लेकर और बहे मुखत और प्रिसाशन दे पाएं। सत्य खबर के लिए जुलाना से जोईबीर सिंग की रिपोल्ट। आप देख रहे हैं सत्य खबर। दबाईए ये सब्सक्राइब का बटन और पाईए देश प्रदेश की हर खबर।